नमस्कार मैं हूँ श्वेता जहा सुबह सुबह में खबरों के सूपर डोस के साथ एक बार फिर से हम हाजर हैं सबसे पहली खबर संसद सत्र से जुड़ी हुई जी हाँ आपको बता दे की आज से मौसून सत्र शुरू हो रहा है सत्र सुबह नौबजे से इसके शुरुवात होगी कोरोना संक्रमन काल में भी शुरू हो रहे संसद सत्र में सुरक्षा के पूरे इंतिजाम किये गए हैं बेशक ऐसी तस्वीरें तो कम से कम इस कोरोना काल में संसद भवन से नहीं आएंगी न इस तरह से संसद एक दूसरे से बहस करते दिखेंगे लेकिन हाँ कोरोना के इस भीशन काल में संसद का सत्र आज से शुरू जरूर हो रहा है पहली बार ही होगा जब संसद सत्र सुबह नौ बजे से शुरू होगा और एक बजे तक चलेगा संसद सत्र शुरू होने से पहले लोगसभाई स्पीकर ओम बिरला ने संसद भवन का मुआइना किया सुरक्षा व्यवस्था को जाचा परखा इसके पहले सभी संसदों का कोविड टेस्ट भी कराया गया असाधरन परिस्तितियों के अंदर 14 सितंबर से संसद का सत्र शुरू होगा कि इस संसद के सत्र के लिए कि स्वास्थ और सुरक्षा के व्यापक इंतिजाम किये गए हैं कि सभी माने सद्शों का कोविड टेस्ट कराया गया है संसद के अंदर आने वाले सभी करमचारी अधिकारियों का भी कोविड टेस्ट कराया है लेकिन परिशानी की बात ये है कि संसद सत्र शुरू होने से पहले ही पांच संसद पॉजिटिव निकलाए हालांकि आपको बता दें कि संसद में सुरक्षा के पुखता इंतजाम किये गए हैं संसद अपनी उपस्थिती डिजिटल माध्यम से दर्ज कराएंगे संसद में प्रवेश करने वाले सभी लोगों का ताप मान मापा जाएगा थर्मल गन और थर्मल स्कैनर का उप्यो किया जाएगा चारिस जगों पर टचले सैनिटाइजर लगाए गए हैं संसद में आपाद कालिन मेरिकल टीम और स्टेंड बाई पर एंबुलेंस की सुविधा भी होगी कोविट पर बनाए गए नियमों का सखती से पालन किया जाएगा संसद परीसर के अंदर जितने भी गेट हैं जहां से मानने सदश बुझरेंगे उन सारे गेटों पर सैनिटाइज की वैस्ता की गई है सैनिटाइजर और मास्क के व्यवस्था की गई है सुरक्षा के लिहाँ से इस बार सांसदों के बैठने के व्यवस्था भी परिवर्तित होई है क्वेस्चन आवर और जीरो आवर भी इस बार कोविट के चलते नहीं होगा मुझे लगता है कि इस पूरे सेशन को और अच्छे ढंक से आयुजित करने के लिए तैयारी की जा सकती थी जीरो आवर क्वेस्चन आवर बिल्कुल रखा जा सकता था और जब आप सोसल डिस्टैंसिंग मेंटेन कर ही रहे हैं सीट का अरेंजमेंट इस तरह से कर रहे हैं कि लोग दूर दूर बैठेंगे तो पारलेमेंट को बिल्कुल विधिवत तरीके से चलाना चाहिए था कोविट का खत्रा बड़ा जरूर है मगर संसत का सत्र शुरू हो रहा है तो सरकार को घेरने की तैयारी भी पुखता है पूरी तैयारियों के साथ संसत का सत्र शुरू हो रहा है सरकार की चुनौती होगी कि ज्यादा से ज्यादा काम हो सके जबकि विपक्ष सरकार से हर मुद्दे पर जवाब चाहेगा और दोनों तरफ से संसतों की चुनौती होगी कि कैसे वो कोविट से बच सके आज तक व्योरो